सो iPhone 14 और iPhone 15 ये दोनों ही आईफोन इस टाइम पर काफी ज्यादा ट्रेंड में है। चाहे बात हो नया आईफोन लेने की, सेल में परचेस करने की या फिर सेकंड हैंड मार्केट में, ये दोनों ही आईफोन की काफी ज्यादा डिमांड है। और हाँ, इन दोनों की Pricing में 12 से लेकर पंद्रह हजार का डिफरेंस रहता है। तो क्या आपको ये 12 से पंद्रह हजार बचा के iPhone 14 परचेज करना चाहिए या फिर थोड़े पैसे और इन्वेस्ट करके एक ही बार iPhone 15 को परचेज करना चाहिए? डिटेल में एक एक चीज बताऊंगा मैं आपको इस वीडियो के अंदर। So hello and welcome back to WeTube Network. Channel पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना। तो देखो, iPhone 14 आया था लास्ट ईयर 2022 के अंदर और iPhone 15 तो अभी ही आया था 2023 के सितंबर में। सबसे पहले Design और Build quality की बात करें तो दोनों ही फोन दिखने में एकदम सेम है। जैसा iPhone 13 आया था वैसा ही iPhone 14 और iPhone 15 भी है। मतलब वही आपको डायगोनल Camera मिल जाता है, सेंटर में एप्पल लोगो। वैसे तो इनका Camera सेटअप ऑलमोस्ट सेम है, बट आपको यहाँ पे iPhone 15 के तो थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिल रहा होगा क्योंकि यहाँ पे मैंने Camera लेंस रिंग लगाई हुई है, क्योंकि मेरे iPhone 15 के Camera की साइड से कलर निकल गया था, जैसा कि आप लोग यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो। तो मुझे यहाँ पे Camera प्रोटेक्टर रिंग्स लगानी पड़ी। बाकी ये लेंस वगैरह की बात एक डिटेल वीडियो में की है, लिंक आई बटन और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से इस वीडियो को देख लेना। अदरवाइज आप लोग यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो कि दोनों ही फोन दिखने में ऑलमोस्ट सेम है, बट आपको यहाँ पे रियर के अंदर एक डिफरेंस जो है वो मेजर देखने को मिल जाता है। जैसे कि iPhone 14 के अंदर आपको पीछे ग्लास तो मिल जाता है, बट यहाँ पर देख सकते हो किस तरह से लाइट की रिफ्लेक्शन वगैरह पड़ती है और उसके ऊपर स्मजेस वगैरह भी काफी आसानी से आ जाते हैं। वही iPhone 15 के अंदर प्रो सीरीज की तरह मैट फिनिश मिल जाती है रियर के अंदर, जिसको ये कलर इन्फ्यूज ग्लास भी कहते हैं, जिससे यहाँ पर स्मजेस वगैरह नहीं आते, कोई रिफ्लेक्शन नहीं होती। ऑल्दो ये ब्लैक कलर है, इसके ऊपर थोड़े बहुत स्मजेस आपको देखने को मिल जाते हैं, बट ये iPhone 14 के मुकाबले में काफी ज्यादा प्रीमियम नजर आता है। दोनों के यहाँ पर साइड एल्यूमिनियम के हैं, फ्लैट है और मैट है, जो कि इतनी आसानी से स्क्रैचेस वगैरह नहीं पकड़ते। लेकिन iPhone 14 सीरीज तक फोन थोड़ा सा हाथ में पकड़ने में चुभता था, बट iPhone 15 के अंदर साइड्स को कॉन्टूर कर दिया गया, हल्का सा राउंड और कर्व कर दिया गया, जिससे फोन बॉक्सी भी रहता है, लेकिन उसके साइड्स हैं वो थोड़े से राउंड कर दिए गए हैं और इसकी इन हैंड फील काफी ज्यादा प्रीमियम हो चुकी है और सॉफ्ट भी हो चुका है। Otherwise power button, volume rocker keys, silent button सब कुछ सेम है, लेकिन iPhone 14 सीरीज तक आता था लाइटनिंग पोर्ट और iPhone 15 सीरीज के अंदर इंट्रोड्यूस हो चुका है type C. Although pro model जितनी फास्ट स्पीड नहीं है, क्योंकि आपको वहां पर मिलता है यूएसबी 3 और यहाँ पर यूएसबी 2.0 आता है, लेकिन इतना कन्वीनियंट हो चुका है कि आप अपने iPhone 14 को इससे चार्ज कर सकते हो, अपने एयरपॉड्स को इससे चार्ज कर सकते हो, external hard drive, pen drive वगैरह काफी इजीली लगा सकते हो। तो डेफिनेटली ये एक्स्ट्रा एडवांटेज है iPhone 15 के पास, जो कि iPhone 14 के अंदर नहीं है। अब फ्रंट साइड के अंदर डिफरेंस क्लियरली नजर आ रहा होगा। ऑल्दो दोनों ही फोन के अंदर आपको 6.1 की ओलेड Display मिलती है, लेकिन iPhone 14 के अंदर आता है ये नॉच, जो कि थोड़ा पुराना स्टाइल है, लेकिन iPhone 15 के अंदर आपको मिल जाता है नया Dynamic Island. ऑल्दो दोनों के अंदर आपको सेम फेस आईडी की स्पीड मिलती है, Camera सेटअप वगैरह सब कुछ सेम है, लेकिन Dynamic Island आपको मिलता है इंटरेक्टिव, जिससे आपको सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस काफी ज्यादा अच्छा हो जाता है। बढ़िया एक एडिशनल फीचर और एक मॉडर्न Design. अब ये आप पर डिपेंड करता है कि क्या ये आपके लिए डील ब्रेकर हो सकता है कि iPhone 13 14 के बजाय आप सिर्फ इस वजह से iPhone 15 की तरफ जाओ। बेजल्स और चिन का साइज ऑलमोस्ट सेम है, थोड़ा सा iPhone 15 की तरह ज्यादा लग रहा होगा क्योंकि उसके ऊपर साइड प्रोटेक्शन वाला टेम्पर्ड ग्लास लगा हुआ है। बाकी दोनों ही Display यहाँ पे ओलेड है, लेकिन दोनों में ही आता है 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, 120 हर्ट्ज देखने के बाद यूज करोगे तो डेफिनेटली फर्क यहाँ पर महसूस होगा। अदरवाइज यहाँ पे दोनों की डिस्प्ले की क्वालिटी एकदम लाजवाब है, एकदम सही कलर्स यहाँ पर आपको निकाल के देता है। एचडीआर कंटेंट काफी अच्छे से प्ले होता है और ओलेड डिस्प्ले है तो डीपर ब्लैक्स वाला सीन भी यहाँ पर काफी ज्यादा सही रहता है। मतलब अगर आपको रील्स देखनी है, यूट्यूब देखना है, नेटफ्लिक्स वगैरह पे वीडियोस देखनी है तो दोनों ही फोन की तरफ आप जा सकते हो, कोई भी डिफरेंस नहीं नजर आएगा। हाँ बट आपको यहाँ पे brightness के अंदर जरूर डिफरेंस देखने को मिल जाता है, क्योंकि iPhone 14 के अंदर आपको देखने को मिलती है 800 निट्स की brightness और वही iPhone 15 के अंदर जाती है हजार निट्स तक। और वही अगर हम बात करते हैं एचडीआर कंटेंट के टाइम पे तो iPhone 14 की पीक brightness चली जाती है 1200 निट्स तक की। वही iPhone 15 टच करता है इसको 1600 निट्स पर, लेकिन iPhone 15 की आउटडोर brightness इससे भी ज्यादा है और काफी ज्यादा आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा, क्योंकि iPhone 15 टच करता है 2000 निट्स की पीक brightness को आउटडोर के अंदर। तो यहाँ पर भी iPhone 15 विनर है। Of course day to day life के अंदर कोई बड़ा डिफरेंस आपको नहीं नजर आएगा, एक नॉर्मल यूजर के लिए वैसी डिस्प्ले लगेगी जैसे iPhone 15 की iPhone 14 के अंदर। लेकिन अगर आपको एक बेटर डिस्प्ले चाहिए बेटर brightness के साथ तो iPhone 15 की तरफ ही आप जा सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे कैमरास की। तो iPhone 14 के अंदर आपको मिल जाता है ड्यूल 12 मेगापिक्सल का Camera जो कि आता है 1.5 के साथ और अल्ट्रा वाइड एंगल आता है 2.4 के साथ। लेकिन iPhone 15 के अंदर आपको 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल तो मिलता ही है, लेकिन इसका मेन Camera 48 मेगापिक्सल का मिलता है जो कि आता है f1.6 के साथ। दोनों फोन के अंदर आपको सेंसर शिफ्ट OIS वगैरह मिल जाता है, लेकिन iPhone 15 के अंदर स्मार्ट HDR5 आता है, next generation portrait mode with depth control. बाकी फ्रंट Camera दोनों का ही 12 मेगापिक्सल का जो कि आता है 1.9 के साथ। अभी फोटो सैंपल्स भी आपको दिखाने वाला हूँ, और उससे पहले आपको Camera ओपन करते एक बड़ा डिफरेंस मिल जाएगा, क्योंकि iPhone 14 के अंदर आता है 0.5x और 1x, लेकिन iPhone 15 के अंदर आपको 0.5x, 1x और 1x का ही डिजिटल क्रॉप वर्जन 2x भी मिल जाता है। इसके साथ साथ क्योंकि ये 48 मेगापिक्सल है तो यहाँ पर आपको हिफ मैक्स का सपोर्ट भी मिल जाता है जो कि iPhone 14 में नहीं मिलता। अब फोटो सैंपल्स आप लोगों के सामने, अगर मैं नीचे iPhone 14 या 15 ना मेंशन करूँ तो आप नहीं बता पाओगे कि कौन सी फोटो 14 से है और कौन सी फोटो iPhone 15 से। लेकिन जब यहाँ पे थोड़ा बहुत जूम वगैरह करके देखोगे तो हल्की फुल्की आपको डिटेलिंग में फर्क नजर आ जाएगा। और इसके साथ साथ iPhone 15 के अंदर 24 मेगापिक्सल और 48 मेगापिक्सल का सपोर्ट मिलता है। जब आप उस पर स्विच करते हो तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर फर्क महसूस होगा डिटेलिंग में। बाकी ह्यूमन शॉट्स की बात करोगे स्पेशली फ्रंट Camera के अंदर तो स्किन टोन थोड़े से iPhone 15 के अंदर ज्यादा नेचुरल नजर आते हैं। अदरवाइज दोनों ही यहाँ पर बढ़िया 19-20 का फर्क है। लेकिन iPhone 15 के अंदर आपको जूम वाला एडवांटेज भी मिल जाता है और इसके साथ साथ पोर्ट्रेट मोड के अंदर भी 2x photos है। वैसे इस वीडियो के अंदर मैं ज्यादा इसके ऊपर बात नहीं करने वाला, ऑलरेडी iPhone 15 के ऊपर डिटेल Camera test वीडियो बना चुका हूँ, उस वीडियो को आप चेकआउट कर सकते हो। और जल्दी iPhone 13 versus 14 versus 15 का डिटेल Camera test भी आने वाला है, इसलिए इस वीडियो के अंदर मैं ज्यादा बात नहीं कर रहा। उस वीडियो के अंदर आपको डिटेल में पता चल जाएगा इन तीनों में डिफरेंस। बाकी वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करूँ तो दोनों ही फोन के अंदर आपको 4K at 60 FPS तक की वीडियो रिकॉर्डिंग मिल जाती है, फ्रंट और बैक Camera से, और एक्शन मोड का सपोर्ट भी मिल जाता है, सिनेमैटिक वीडियोस भी मिल जाती है। तो यहाँ पर भी दोनों ही फोन आपको काफी ज्यादा तगड़ी वीडियो रिकॉर्डिंग निकाल कर देते हैं। बाकी आपको क्या डिफरेंस नजर आ रहे हैं दोनों वीडियोस में आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, क्योंकि extreme dedicated camera test video जल्दी आने वाली है। जैसे कि मैंने पहले भी बताया था, मैं आपको उसके अंदर बताऊंगा कि क्या डिफरेंस है। अभी के लिए आप कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हो। और वो जब वीडियो आ जाएगी तो link I button description box हर जगह मिल जाएगा। अब देखो कैमरे के बाद सेकंड मेन रीजन होता है आईफोन की पावरफुल परफॉर्मेंस उसको परचेज करने का, और ये पावरफुल परफॉर्मेंस आती है इनकी Chipset से, जो कि आपको iPhone 14 के अंदर मिलती है ए फिफ्टीन की बायोनिक चिप और iPhone 15 के अंदर आपको मिल जाती है ए सिक्सटीन की बायोनिक चिप। अब दोनों ही चिप्स के अंदर कुछ ज्यादा बड़ा डिफरेंस भी नहीं है, लेकिन आपको जरूर यहाँ पर फर्क महसूस होगा अगर आप एकदम करते हो extreme gaming, extreme video editing. Otherwise आपको यहाँ पर बिल्कुल भी फर्क नहीं महसूस होने वाला। अब एक छोटा सा Speed test भी करके दिखाऊंगा, Gaming टेस्ट भी करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर software अपडेट्स, क्योंकि software update अभी नए फोन है तो यहाँ पर रेगुलरली आते रहते हैं। जैसे कि iOS 17.3 के ऊपर iPhone 15 चल रहा है और iPhone 14 के अंदर भी आया हुआ, अभी मैंने अपडेट नहीं किया। बाकी अभी iOS 18, 19, 20 सारे ही iOS के सपोर्ट मिलने वाले हैं पांच साल तक iPhone 14 और iPhone 15 के अंदर। सो अपडेट्स के हिसाब से फोन अभी फ्यूचर प्रूफ है दोनों ही। अब एक छोटा सा Speed test भी मैं आपको करके दिखा देता हूँ। बैकग्राउंड में कोई भी ऐप रन नहीं कर रही, दोनों ही सेम वाईफाई से कनेक्ट हैं। स्टार्ट करते हैं यहाँ पे बेसिक ऐप से, फोन डायलर। तो यहाँ पर दोनों ने सेम टाइम लिया है, कोई भी डिफरेंस नहीं था। सफारी के अंदर दोनों का सेम टाइम था, कोई डिफरेंस नहीं था। आईट्यून्स की तरफ चलते हैं तो स्लाइटली iPhone 14 फास्ट था, बट बिल्कुल मिली सेकंड था, कोई इसमें फर्क नहीं कह सकते हम। नेक्स्ट चलते हैं कैलेंडर की तरफ, तो यहाँ पर दोनों ही सेम थे, कोई टाइम नहीं लिया। इसके बाद चलते हैं Camera की तरफ, तो Camera ओपन होने में iPhone 14 हल्का सा फास्ट था, बट कोई मेजर डिफरेंस नहीं था। एप्पल टीवी की तरफ चलते हैं, थोड़ी सी हैवी ऐप है। सो iPhone 14 ने यहाँ पे पहले ओपन कर लिया था और इंटरफेस दोनों का ही साथ में आया है। नेक्स्ट चलते हैं ऐप स्टोर की तरफ, तो यहाँ पर iPhone 15 और 14 दोनों ही ऑलमोस्ट सेम थे, कोई भी डिफरेंस यहाँ पर नहीं नजर आ रहा। इसके बाद चलते हैं एक बार यूट्यूब की तरफ, तो यहाँ पर यूट्यूब लोड होने के अंदर iPhone 15 ने उससे थोड़ा पहले लोड कर लिया है। अब इंस्टाग्राम भी चेक कर ही लेते हैं, सबसे ज्यादा तो वही यूज करना होगा। सो इंस्टाग्राम के अंदर iPhone 14 ने सरप्राइजिंगली iPhone 15 से जल्दी लोड कर लिया। अब एक बार कॉल ऑफ ड्यूटी को भी चेक कर लेते हैं। अब इसमें काफी सारा टाइम लगने वाला है, डाउनलोड होगा, इंस्टॉल वगैरह सब कुछ होगा, तो मैं इसको थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ, बट आप लोग यहाँ पर लाइव चेकआउट कर सकते हो कि कौन ज्यादा टाइम ले रहा है। ऑफकोर्स यहाँ पे iPhone 14 के अंदर थोड़ा सा जल्दी स्टार्ट हो गया था, लेकिन iPhone 15 ने काफी अच्छा पिकअप किया। अल्टीमेटली लास्ट में iPhone 15 ने इसको जल्दी लोड किया था। बाकी Gaming और Video editing मैं दोनों ही फोन्स पर करता रहता हूँ। Usually call of duty, real cricket वगैरह खेलता हूँ और इसके साथ साथ जब Video editing करता हूँ तो इन शॉर्ट, वीटा, आई मूवी के ऊपर Video editing करता रहता हूँ, थंबनेल्स भी बना देता हूँ दोनों ही फोन्स में, और कोई ऐसा मेजर फर्क तो नहीं नजर आता दोनों के अंदर ही Gaming वगैरह करते हुए। Gaming में कोई भी लैग्स नहीं आते, थ्रॉटलिंग इशू भी नहीं होते, बट हाँ समर के अंदर Gaming करोगे तो दोनों ही फोन हल्के फुल्के वार्म जरूर हो जाते हैं। उस टाइम पे आपको थोड़े बहुत थ्रॉटलिंग इश्यूज देखने को मिलेंगे, बट वो काफी मिनिमल होते हैं। बाकी दोनों की रैम मैनेजमेंट भी इक्वली गुड है, बट मैं आपको यही कहूंगा कि लॉन्ग रन के अंदर iPhone 15 बेटर परफॉर्म करने वाला है। ऑल्दो अभी आपको कोई भी मेजर डिफरेंस नहीं समझ आएंगे, बट जब फोन चार पांच साल पुराना होता था तब आपको यहाँ पर डिफरेंस नजर आते हैं। बाकी Battery परफॉर्मेंस भी दोनों ही फोन्स की ऑलमोस्ट सेम है, जहाँ पे iPhone 15 के अंदर आपको double three four nine M A H की Battery मिलती है, वही iPhone 14 के अंदर आपको three two seven nine M A H की Battery मिलती है। और अब इनकी आप Battery हेल्थ पे नजर मारोगे तो देख सकते हो कि iPhone 15 की Battery हेल्थ अभी भी हंड्रेड परसेंट में मेंटेन है और iPhone 14 की Battery हेल्थ 98 हो चुकी है, जबकि मैंने दोनों ही फोन जो है वो ऑलमोस्ट सेम टाइम पे परचेज किया। iPhone 15 लिया था सितंबर में जैसे ही आया था और iPhone 14 आया था फ्लिपकार्ट की बीबीडी सेल के अंदर। और पहली बार कोई भी मेरा फोन इतनी जल्दी ड्रॉप हुआ है हंड्रेड परसेंट से नाइनटी एट परसेंट पर डायरेक्ट। और यहाँ पर आप लोग चेकआउट कर सकते हो कि ऑप्टिमाइज battery चार्जिंग का ऑप्शन है, लेकिन iPhone 15 सीरीज के अंदर आपको तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, ऑप्टिमाइज battery चार्जिंग, 80% लिमिट और तीसरा होता है नन। तो बेसिकली आपको यहाँ पर 80% लिमिट लगाने का एक नया ऑप्शन मिल जाता है जो कि सिर्फ iPhone 15 सीरीज के अंदर ही है। तो इसको आप यूज करके 80% पे लिमिट रख सकते हो। इसके अलावा आपको ये भी पता चल जाता है iPhone 15 सीरीज के अंदर कि कब मैन्युफैक्चरिंग डेट थी, फर्स्ट यूज कब था और साइकिल काउंट कितने हो गए, मतलब कितनी बार अभी तक आईफोन आपका चार्जिंग साइकिल कंप्लीट कर चुका है। ये चीज भी सिर्फ iPhone 15 सीरीज के अंदर ही आती है अबाउट सेक्शन में जाके। इसके अलावा काफी सारी चीजें हैं जो कि बिल्कुल सेम है, जैसे कि आपको दोनों ही फोन IP68 की रेटिंग के साथ मिलते हैं, 5G फोन आते हैं, कोई भी इनमें डिफरेंस नहीं है, दोनों ही मैगसेफ कंपेटेबल है, वाईफाई ब्लूटूथ दोनों के सेम है। लेकिन iPhone 15 के अंदर आता है second generation ultra wide band chip. अब Pricing की बात करें तो एप्पल की वेबसाइट के ऊपर iPhone 14 मिलता है 70,000 का और iPhone 15 मिलता है 80,000 का, लेकिन सेल के अंदर इनकी Pricing काफी ज्यादा नीचे जा चुकी है। ऑलरेडी iPhone 15 आपको सेल के अंदर 65,000 के आसपास मिल रहा था और iPhone 14 भी 50 सीरीज से 54,000 के आसपास मिल जाता है, तो वहां पर भी 10 से 12,000 का डिफरेंस यूजुअली रहता ही है और इससे भी ज्यादा चला जाता है। अब बात करते हैं Conclusion की कि कौन सा आईफोन आपको परचेज करना चाहिए, 10-12 हजार एक्स्ट्रा डाल के iPhone 15 या फिर वही पैसे बचा के iPhone 14। तो देखो, अगर तो आपको एकदम लेटेस्ट आईफोन चाहिए जिसके अंदर 48 मेगापिक्सल हो, Dynamic Island हो, Type C हो और लेटेस्ट चिप है बट उसमें ज्यादा इतना कोई डिफरेंस है नहीं, तो डेफिनेटली मैं आपको यही कहूंगा कि दस हजार या बारह पंद्रह हजार भी अगर आप डाल सकते हो एक्स्ट्रा तो आपको iPhone 15 की तरफ ही जाना चाहिए। लेकिन अगर आपको ये Dynamic Island नहीं चाहिए, 48 मेगापिक्सल से भी उतना फर्क नहीं पड़ता और लाइटनिंग पोर्ट से अगर आप काम चला लोगे, और सबसे बड़ी बात की अगर उतना बजट नहीं है कि आप एक्सटेंड कर पाओ iPhone 15 के बजट तक, तो डेफिनेटली आपको इतना कुछ मिस नहीं लगने वाला। वही Display आपको मिलती है, वही Battery लाइफ मिलेगी, वैसे ही ऑलमोस्ट आपको कैमरास मिलते हैं, Gaming Performance भी सेम ही मिल जाती है, तो पैसे आपके बच ही रहे हैं, तो iPhone 14 की तरफ आप जा सकते हो। अदरवाइज मैं यही कहूंगा अगर कोई बजट का इशू नहीं है तो iPhone 15 की तरफ जाओ, ज्यादा बेटर रहेगा। बाकी iPhone 15 और iPhone 14 से रिलेटेड काफी सारी वीडियोस ऑलरेडी चैनल पर आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर वो वीडियोस मिल जाएगी। iPhone 13 के साथ भी मैंने कंपैरिजन किया हुआ है iPhone 15 का, Camera test भी किया हुआ है। सारी वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और आई बटन के अंदर मिल जाएंगे। और आपका कोई भी डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दो। सो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसे किसी कंटेंट के साथ। Thanks for watching.